Hello friends, welcome back again in E notes. तो हम कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं, comparison between SI engine and CI engine. Okay, this is comparison of SI and CI engine. SI engine that is spark ignition engine and CI engine compression ignition engine. ये तो हम सब जानते हैं। SI engine का यूज़ कौन सा इंजन होता है? SI engine that is petrol engine and CI engine is a diesel engine. कैसे हमने नाम से पहचाना? स्पार्क के यूज़ हो रहा है। स्पार्क कहाँ यूज़ होता है? पेट्रोल इंजन में। और CI engine में क्या करते हैं हम लोग? फ्लूइड के फ्लो क्या वो चार्ज के साथ कंप्रेस करते हैं, तो चार्ज ऑटोमेटिक इग्नाइट होता है ड्यूरिंग पीक वैल्यू तक, जब आप उसे प्रे, प्रेशर इंक्रीज करते हो। सो CI engine क्या है? Diesel engine. तो कुछ डिस्क्रिप्शंस हैं जिसके टॉपिक पे हम डिस्कस करेंगे, दोनों को कंपेयर करेंगे, SI engine और CI engine में क्या डिफरेंस है। तो सबसे पहला हम कंपेयर करते हैं बेसिक साइकिल, जो हमारा ये है बेसिक साइकिल, इससे कंपेयर करते हैं। तो CI engine का बेसिक साइकिल क्या होता है और हमारा SI engine का बेसिक साइकिल क्या होता है। तो स्टार्ट करते हैं। बेसिक साइकिल में हमारा है वर्क्स ऑन ऑटो साइकिल और constant volume heat addition cycle. कौन सा साइकिल यूज होता है SI engine में? ऑटो साइकिल का। And in CI engine works on diesel cycle और constant pressure heat addition cycle. ठीक है, यहाँ पे सी आई SI में हमारा बोल रहा है कि जो हीट ऐड होता है वो कांस्टेंट वॉल्यूम पे हीट ऐड होता है। अगर आप ऑटो साइकिल देखो, मैं दिखाता हूँ आपको, ये देखो, ये वाला है हमारा ऑटो साइकिल। यहाँ आप देख रहे हो ये, ये वॉल्यूम क्या, ये वॉल्यूम का लाइन है और ये प्रेशर का लाइन है। ठीक है, आप ये देख रहे हो ये इसके वॉल्यूम वाले के परपेंडिकुलर है ये। ठीक है, इसका मतलब क्या हुआ, वॉल्यूम कांस्टेंट है और प्रेशर इंक्रीज हो रहा है। यहीं पे हमारा क्या होता है, ऐड होता है, यहीं पे हमारा ऐड होता है, हीट ऐड होता है। यहाँ पे यहाँ पे फ्यूल हमारा इग्नाइट होता है। अब आपसे मैं एक क्वेश्चन करना ये चाहता हूँ कि SI और सी SI engine में क्यों कांस्टेंट वॉल्यूम, वॉल्यूम पे ही हीट ऐड होता है? कभी आपने सोचा, कभी किसी से आपने क्वेश्चन किया कि कांस्टेंट वॉल्यूम पे ही हमारा हीट क्यों ऐड होता है SI engine में, या फिर कांस्टेंट प्रेशर पे क्यों हीट ऐड होता है हमारा CI engine पे? कभी क्वेश्चन किया? सोचो, अच्छा आप खुद सोचो क्यों होता है ऐसा। ओके, तो मैं आपको आज बताता हूँ एक्चुअली ऐसा क्यों होता है। ठीक है, अब आप देखो ये ये हमारा क्या है, ऑटो साइकिल, और ये हमारा डीजल साइकिल। ऑटो साइकिल क्या है हमारा SI engine, diesel, diesel cycle क्या है हमारा CI engine. ठीक है, ऑटो साइकिल, सबसे पहले तो हम बात करते हैं CI engine पे, डीजल साइकिल। अब डीजल साइकिल पे ये देखो कांस्टेंट प्रेशर यहाँ पे कांस्टेंट है, यहाँ पे हमारा हीट ऐड होता है। तो हीट ऐड यहाँ पे क्यों होता है, ठीक है, तो इसका रीज़न बहुत सारे और भी, आ, फ्ल-, हम आपके फ्लूइड के प्रॉपर्टी पे भी डिपेंड करता है, लेकिन जो एग्जैक्ट रीज़न है वो है हमारा, हम जानते हैं कंप्रेशन इग्निशन इंजन में फ्यूल जो हमारा यूज़ होता है उसकी, आ, वॉलेटाइल नेचर क्या होता है, वॉलेटाइल नेचर बहुत कम होता है, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ, जब तक डीजल कब इग्नाइट होगा, जब तक आप उस पर हाई प्रेशर, बहुत हाई प्रेशर चाहिए होता है फ्यूल को इग्नाइट होने के लिए। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, ये देखो जीरो है यहाँ पे, जीरो से पीक प्रेशर, पीक प्रेशर तक इन, एक टाइम तक प्रेशर इंक्रीज हुआ। अब जब हमारा प्रेशर, हमारा कंबसन चैम्बर का वो फ्यूल का प्रेशर इंक्रीज हो गया, जब तक हमारा ये ऐसा प्रेशर है जहाँ पे फ्यूल हमारा सेल्फ इग्नाइट होने के पोजीशन पे आ गया। जब ऐसा हो जाए, थोड़ा टाइम लेगा एट कांस्टेंट प्रेशर, तो कुछ टाइम लेगा जब हमारा मल्टी न्यूक्लिएशन रिएक्शन चालू होगा। मल्टी न्यूक्लिएशन रिएक्शन मीन्स क्यों होता है multi nucleation reaction? Due to heterogeneous mixture. Diesel cycle में क्या है हमारा, हेट्रो डीजल क्या है, हेट्रोजेनस मिक्सचर, ठीक है। और, अ, पेट्रोल क्या है हमारा, होमोजेनस मिक्सचर। तो पेट्रोल में क्यों ऐड होता है, पेट्रोल में क्या होता है कि आपका एयर फ्यूल मिक्सचर ऑलरेडी जब पिस्टन आपका बीडीसी पे होता है तब आपका एयर फ्यूल मिक्सचर अंदर आ गया। अब वो जो वॉल्यूम है वो तो कवर हो गया हमारा एयर फ्यूल मिक्सचर से। अब वहाँ क्या चाहिए, वहाँ पे एक, एक प्रेशर चाहिए कि हमारे फ्यूल को जो फ्लूइड एयर फ्यूल एयर और फ्यूल का जो चार्ज, एयर फ्यूल जो है उसको एक प्रेशर चाहिए कि वो ऐसे जो स्पार्क जो हम प्रोवाइड करें उस स्पार्क पे हमारा फ्यूल बर्न हो जाए, उसके लिए एक प्रेशर चाहिए। इसलिए जो वॉल्यूम तो कांस्टेंट रहेगा, only pressure will be change in the SI engine, ठीक है। आप पढ़ सकते हो यहाँ पे CI engine में देखो, heat added at constant volume because during the combustion at same volume pressure will be increase from 2 to 3। 2 से 3 क्या है, ए जो है हमारा 1 हमने नाम दिया, बी को हमने 2 कहा और सी को 3 कहा। तो 2 से 3 एट कांस्टेंट वॉल्यूम पे। और इन CI engine क्या है हमारा, diesel is a much long chain hydrocarbon and is ignited by pressure and temperature. So as long as the pressure and temperature are high enough diesel will be combust. Okay, I think आपको ये टॉपिक समझ में आया होगा। नाउ नेक्स्ट टॉपिक, अब हम फ्यूल की बात करते हैं SI और CI engine का। CI engine में fuel petrol gasoline, petrol gasoline a high volatile fuel, self ignition temperature is high. हम पेट्रोल यूज़ करते हैं, गैसोलीन यूज़ करते हैं और ऐसा फ्लूइड यूज़ करते हैं जिसकी वॉलेटाइल, वॉलेटिलिटी ज़्यादा हो। वॉलेटाइल नेचर का मतलब क्या होता है, जो इजीली इवापोरेट हो जाए। आप पेट्रोल को 2 मिनट के या 3 मिनट के लिए आप बाहर रख दो किसी कप में लेके, वो तुरंत मिक्स होने, उड़ने लगता है। तो वो जो उड़ने की कैपेसिटी जो है जिस फ्लूइड की ज़्यादा होगी, मीन्स उसकी वॉलेटिल, वॉलेटाइल नेचर ज़्यादा है।
ठीक है, तो SI engine में जिस फ्यूल की वॉलेटाइल नेचर ज़्यादा होता है वही यूज़ करते हैं। ठीक है, और डीजल इंजन में क्या, CI engine में क्या यूज़ करते हैं हम, डीजल ऑयल यूज़ करते हैं और नॉन वॉलेटाइल फ्यूल यूज़ करते हैं। Self ignition temperature is low, self ignite का जो फ्यूल की जो सेल्फ इग्निशन टेम्परेचर होती है वो कम होती है, उसको बढ़ाने के लिए क्या करते हैं हम, प्रे, प्रे, हाई प्रेशर अप्लाई करते हैं। Now introduction of fuel, introduction of fuel में SI engine का क्या है हमारा, a gaseous mixture of fuel air is introduced during the suction stroke. यहाँ पे इंट्रोडक्शन ऑफ फ्यूल का मतलब ये हुआ कि आप इंजन में जो फ्यूल आप प्रोवाइड करा रहे हो कैसे करा रहे हो। तो इस SI engine में एयर और फ्यूल, एयर और फ्यूल दोनों का मिक्सचर जाता है, but in CI engine only fuel is injected directly into the combustion chamber at high pressure at the end of compression stroke, okay, with the help of fuel pump और इंजेक्टर। ओके, now load control. अब आप जानते हो जितना, अब कोई, आ, आपकी कार है, कोई बाइक है, उस पर जितना ज़्यादा आप लोड लगाओगे तो उसको आगे बढ़ने के लिए उतनी ज़्यादा पावर चाहिए, उत-, उतना पावर के लिए क्या करेगा, फ्यूल की सप्लाई बढ़ेगी। तो load control in CI engine में क्या है, throttle control the quality, uh, sorry quantity of fuel air mixture is introduce, but in CI engine the quality of fuel is regulated, air quantity is not control. यहाँ पे एयर आता है, एयर नॉर्मली लेता है, हम फ्यूल को इंजेक्ट करते हैं, तो यहाँ पे एयर को कंट्रोल तो नहीं कर सकते बट फ्यूल को हम कंट्रोल कर सकते हैं। नाउ इग्निशन, इग्निशन की बात करते हैं तो SI engine ignite with the help of spark, yes. और CI engine में क्या है, self ignition occurs due to high temperature of air because of high compression. Ignition system and spark plug are not necessary. कोई भी इसको इग्नाइट होने के लिए कोई अलग का सिस्टम नहीं चाहिए, हम सिर्फ जो हमारा, अ, एयर ऑलरेडी है, एयर को हम लोग इतना कंप्रेस कर दिए कि एयर की टेम्परेचर कंप्रेस करने से बढ़ गई। अब जब आप फ्यूल उसमें इंजेक्ट करोगे तो आप फ्यूल जो इंजेक्ट कर रहे हो वो मॉल-, छोटे-छोटे मॉलिक्यूल्स के, अ, रूप में उसमें ऐड हो रहा है, तो उस मॉलिक्यूल्स के क्या हो रहा है, एयर से हमारा मॉलिक्यूल में क्या हो रहा है, जो आपने डीजल इंजेक्ट कराया है फ्यूल में एंटर हो रहा है, फिर वो बर्न हो रहा है। तो इसको सिर्फ कुछ स्पार्क नहीं चाहिए, ये ऑटोमेटिक बस इसको हाई प्रेशर चाहिए तो फ्यूल को इंजेक्ट हो जाना होने के लिए, ठीक है। कंप्रेशन रेशियो, SI engine का compression ratio six to twelve होता है और CI engine का फोर्टीन टू ट्वेंटी टू होता है अकॉर्डिंग टू स्टैंडर्ड, ठीक है। स्टैंडर्ड के लिए कोई स्टैंडर्ड इंजन के लिए दिया है पर्टिकुलर। अब, अब तो जो नए इंजन बन रहे हैं उसके तो और एडवांस हैं। स्पीड की बात करें तो सी आई SI engine की जो स्पीड होती है due to light weight, SI engine का जो इंजन होता है लाइट वेट होता है, due to this also due to homogeneous combustion they are high speed engine. Homogeneous mixture मतलब क्या होता है, सेम फेस में जो हमारा दो, एक आपने सब्सटेंस लिया और दो सब, एक दूसरा सब्सटेंस लिया, दोनों एट सेम फेस पे हो पे, that is the homogeneous mixture. अब आप कहोगे यहाँ तो एयर है और फ्यूल आ रहा है, ये कैसे सेम फेस पे है? हम जो फ्यूल यूज़ कर रहे हैं वो क्या है, हाई वॉलेटाइल नेचर। तो जो बर्निंग आग लगता है ना, वो कब लगता है? जब हमारा दोनों एक सेम फेज पे होते हैं, जब हमारा पेट्रोल भी वॉलेट गैस के टर्म में होता है और हमारा एयर भी गैस के टर्म में है, तब हमारा फ्यूल बर्न होता है। But in CI engine due to heavy weight and also due to heterogeneous combustion they are low speed engine. Weight की बात करें, lighter due to lower peak pressure, heavier due to high peak pressure, क्योंकि सी आई सी आई इंजन में डीजल को बर्न करने के लिए हाई प्रेशर चाहिए और हाई प्रेशर के लिए अरेंजमेंट भी हाई चाहिए, इसलिए सी आई इंजन का वेट ज़्यादा होता है। SI engine में स्टार्टिंग की बात करें तो लो क्रैंकिंग एफर्ट लगते हैं, ईजिली स्टार्ट हो जाता है, but in CI engine high cranking effort लगता है। नॉइज़ की बात करें तो SI engine में लेस नॉइज़ होता है ड्यू टू ईजिली बर्न हो जाता है, बट CI engine में हाई होता है, नॉइज़ ज़्यादा होता है। क्यों नॉइज़ ज़्यादा होता है, इसका रीज़न आप क्या दोगे? रीज़न आप ये दोगे कि कंबसन इंजन में डीजल को हमारा फ्यूल जो है उसको बर्न करने के लिए हाई प्रेशर चाहिए। अब किसी चीज़ में जब आप हाई प्रेशर प्रोवाइड करा रहे हो तो वहाँ पे टर्बुलेंस ना बने, वहाँ पे वाइब्रेशन ना हो, ऐसा कैसे हो सकता है? इसलिए CI engine में नॉइज़ ज़्यादा होता है, ठीक है। थर्मल एफिशिएंसी की बात करें, because of SI engine में because of lower compression ratio the maximum value of thermal efficiency that can be obtain is lower. Compression ratio जिसका इंजन का कम है उसकी एफिशिएंसी भी कम होती है, यहाँ पे वही बता रहा है। बट CI engine में कंप्रेशन रेशियो मैक्सिमम है, it means higher thermal efficiency. अब साइकिल डायग्राम देख लें, ये देखो, ये हमारा CI engine का और ये हमारा डीजल इंजन का। एट कांस्टेंट वॉल्यूम पे यहाँ CI engine में हीट ऐड होता है और यहाँ कांस्टेंट प्रेशर पे हीट ऐड, ऐड होता है। क्यों होता है मैंने आपको ये बताया, ठीक है। तो मेन हमारा इतना ही डिस्क्रिप्शन, इतने ही टॉपिक थे CI और SI और CI को दोनों के बीच में कंपेयर करने के लिए। इंपॉर्टेंट है, आपको पता होना चाहिए होता है तो क्यों होता है, ठीक है, तो ध्यान रखना। तो thank you for watching this video, please like and share it.